Welcome to the channel and आज का टॉपिक है apomixis. सो लास्ट वीडियो में मैंने समझाया था कि एक वर्ड होता है जिसका नाम है पोली एम्ब्रियोनी और मैंने उसमें बताया था कि जब बहुत ज़्यादा एम्ब्रियो बन जाएं और मैंने ये भी बताया था कि पोली एम्ब्रियोनी सिंपल तरीके से भी बन सकती है और प्लस में दूसरे तरीके से भी, डिफरेंट तरीके से भी बन सकते हैं, जिसे हम एडवेंटिशियस पोली एम्ब्रियोनी कहते हैं। मैंने ये बताया था कि डिफरेंट तरीका क्या होता है वो हम apomixis के थ्रू पढ़ेंगे। सो, आज पता करेंगे भाई apomixis है क्या, राइट। सो apomixis मतलब होता है बनना किस चीज़ का, एम्ब्रियो का, विदाउट सिंपल फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बिना, मतलब इसमें प्रॉपर सिंगैमी नहीं होती, प्रॉपर सिंगैमी नहीं होती। इसमें क्या होता है, ये एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जो कि मिमिक करता है किसको, जो कि मिमिक करता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को, ठीक है। सो apomixis मतलब होता है बनना एम्ब्रियोज का विदाउट फर्टिलाइजेशन, और मतलब होता तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही है पर एक अलग तरीके का, मतलब इसमें apomixis में बेसिकली है क्या, apomixis मतलब होता है एम्ब्रियो का बनना। अब कैसे बनता है, दो तरीके से बनता है, embryo non recurrent, recurrent apomixis और दूसरा होता है नॉन recurrent apomixis. इसका मतलब क्या है, देखो ये एक फीमेल का कोई भी टू एन सेल है, उसने मियोसिस करा और दिया एन सेल। अब ये एन सेल मेल से फ्यूज नहीं हुआ और मेल से फ्यूज नहीं हुआ, और जब ये मेल से फ्यूज नहीं हुआ ये खुद ही डेवलप हो गया एक प्यूरे एम्ब्रियो में, ठीक है, ये खुद ही डेवलप हो गया, आई एम सॉरी एक जस्ट अ मिनट, या सो ये खुद ही डेवलप हो गया एक पूरे एम्ब्रियो में, तो इसको कहते हैं non current apomixis, ठीक है। इसका एक एग्जांपल है लीलियम। लीलियम एक प्लांट है जिसमें कि non current apomixis होती है। इसके बाद दूसरा तरीका होता है recurrent apomixis. Recurrent apomixis क्या होता है, जो मैंने तुम्हें पार्थेनोकार्पी, सॉरी पार्थेनोकार्पी कह रही हूँ, पोलीएम्ब्रियोनी में बताया था, जिसमें मैंने बताया था कि सेप्रोफिटिक बॉडी होती है। इसका मतलब कि recurrent apomixis में क्या होता है, जो मदर टू एन है वो मदर टू एन अपने आप पूरा टू एन एम्ब्रियो बना देती है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, एम्ब्रियो ही एन होता है। हालांकि एम्ब्रियो सेक, हालांकि एम्ब्रियो सेक जो कि एम्ब्रियो बनेगा वो टू एन होना चाहिए मेल और फीमेल फ्यूज करके, पर इसमें क्या होता है, एम्ब्रियो सेक एन ही होता है। और इसमें क्या होता है, फीमेल ने मियोसिस नहीं करी, फीमेल ने टू एन वाला एम्ब्रियो सेक दे दिया, तो ये होता है, इस मेथड को कहते हैं diplospory. और apospory मतलब क्या होता है, कोई भी पार्ट छोड़कर, apospory मतलब होता है कोई भी पार्ट छोड़कर, मतलब कोई भी मेगास्पोर मदर सेल को छोड़कर कोई और बनना, किसी चीज़ और का यूज़ करना, जैसे न्यू सेलर, इंटुगमेंट्स, और उससे बनना, that is known as your recurrent, uh, apospory और recurrent apospory apomixis. ठीक है, सो जरा इसका एक बार रिकैप करते हैं, वेट अ मिनट। यस, तो हमने पढ़ा कि apomixis मतलब होता है एम्ब्रियो सेक का बनना, एम्ब्रियो का बनना विदाउट प्रॉपर फर्टिलाइजेशन और विदाउट सिंगैमी, राइट। एंड ये एक तरीके का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को मिमिक करता है। इसमें हमने पढ़ा कि non current apomixis मतलब होता है जिसमें कि एम्ब्रियो सैक या एम्ब्रियो टू एन होना चाहिए, पर एम्ब्रियो टू एन ना होकर क्या होता है, एन ही रह जाता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, जो मदर होती है वो टू एन से एन तो करती है, मियोसिस तो करती है, पर वो खुद ही एम्ब्रियो बना देती है डेवलप होकर। तो इसमें ऐसा एम्ब्रियो एन होता है, हैप्लॉइड होता है, तो ऐसी apomixis को कहते हैं non current apomixis. फिर हमने पढ़ा कि एक और apomixis होती है जिसका नाम होता है करंट और recurrent apomixis. ठीक है, recurrent apomixis, जिसमें हमने पढ़ा कि दो तरीके हैं, या तो कोई न्यू सेलर सेल या इंटुगमेंट सेल जो कि खुद ही जिनका नेचर हैप्लॉइड होता है, सॉरी डिप्लॉइड होता है, डिप्लोमेटिक होती है, सेप्रोफिटिक होती है, कुछ भी बोल लो, और वो खुद ही डेवलप होकर एक पूरा एम्ब्रियो दे दे, that is also known as, uh, uh, recurrent apomixis. और ऐसी recurrent apomixis का नाम होता है apospory. ठीक है, ऐसी recurrent apomixis का नाम क्या होता है, apospory. और एक और होता है कि भाई mother megaspore mother cell ने ही, मेगास्पोर मदर सेल ने ही खुद को टू एन रहने दिया, मियोसिस ही नहीं करी, और टू एन से पूरा टू एन एम्ब्रियो बन गया, तो that is known as recurrent apomixis. और इस टाइप की recurrent apomixis को कहते हैं diplospory. I hope you understand it, and if you are not able to get it, you can drop message. Um, thank you and keep watching.